अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी ट्रेडिशनली बनने वाले dhaniye wale gosht ka salan ki recipe जो बहुत ही टेस्टी बनता है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को SUBSCRIBE और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। तो देखिए, धनिया वाला सालन बनाने के लिए हमने यहाँ पर 800 ग्राम गोश्त ले लिया है, अच्छे से इसको क्लीन क्लीन कर लिया है। अब यहाँ पर एक पैन ले लीजिए, इसमें थ्री टेबल स्पून यानी तीन बड़े चम्मच साबुत धनिया ले लिया है। इसको हमने रोस्ट करना है एक मिनट के लिए, तो हाई फ्लेम पर रोस्ट कर लीजिएगा। और ये रोस्ट हो चुका है। अब ये यहाँ पर हमने एक मिक्सी जार लिया है। धनिया ठंडा होने के बाद इसका हमने फ़ाइन पाउडर बना बना लेना है। इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी सालन में। तो देखिए, ये पाउडर बनकर तैयार हो चुका है। तो अब इसी में हमने ऐड कर देना है एक मीडियम साइज़ का प्याज रफली चॉप किया हुआ, छः से सात लहसुन की कलियाँ और दो इंच का अदरक का टुकड़ा ले लीजिए। और यहाँ पर हमने दो सूखी कश्मीरी साबुत लाल मिर्च ले ली हैं, ये ऐड कर दी हैं। एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, चार सूखी साबुत पतली वाली जो लाल मिर्च होती है नॉर्मली वो ले लेंगे। एक बड़ी इलायची, तीन लौंग, आधा टीस्पून काली मिर्च, आधा टीस्पून ज़ीरा। तो ये चला जाएगा। अगर आपके पास साबुत कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो इसकी जगह पाउडर यूज़ कर लीजिएगा वन टीस्पून। अब इसमें आधा कप पानी ऐड कर कर इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। आप चाहें सिलबट्टे पर भी पीस सकते हैं, क्योंकि पुराने ज़माने में इसको सिलबट्टे पर ही पीसा जाता था। ये बनकर तैयार हो चुका है। एक बेसिन लीजिए, इसमें 150 ग्राम मस्टर्ड ऑयल ऐड कर दीजिए, क्योंकि सरसों के तेल का जो फ्लेवर है ना बहुत अच्छा आएगा। इसको हमने स्मोकी सा गर्म कर लिया है, एकदम धुएंदार गर्म हो चुका है। फ्लेम को लो कर दीजिए। और इसके बाद यहाँ पर देखिए एक बड़े साइज़ का प्याज लिया, इसको हमने बारीक बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है, तो ये ऐड कर देंगे और मिक्स करेंगे। इसी के साथ ही कुछ साबुत मसाले भी जाएंगे, तो वो देख लेते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर लिया है एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, तीन तेज़पत्ता ले लीजिए और चार लौंग, एक बड़ी इलायची, छः से सात काली मिर्च, ये ऐड कर देंगे। अब प्याजों को यहाँ पर हमें हल्का सा सुनहरा होने तक भूनना है, मतलब हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए इस तरह से, तब तक हमें इसको भूनना है। तो रेसिपी पसंद आ रही है प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE भी ज़रूर कर लीजिए। अब देखिए प्याज हल्के से गोल्डन फ्राई हो चुके थे, तो इसमें हमने गोश्त ऐड कर दिया है। और गोश्त ऐड करने के बाद इसको हमने भूनना है पाँच मिनट के लिए। अच्छे से भून लीजिएगा पाँच मिनट हाई फ्लेम पर। और अभी तक आपने INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब गोश्त यहाँ पर भून चुका था पाँच मिनट, और अब यहाँ पर हमने पिसा हुआ जो मसाला था ना वो सारा ऐड कर दिया है। और मसाले के साथ ही देखिए इसको अच्छे से मिक्स मिक्स कर लेंगे, क्योंकि हमने हल्दी ऐड नहीं की थी, तो यहाँ पर हमने वन फोर टी स्पून हल्दी ऐड कर दी है।
ये देखिए अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा यहाँ पर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और डाल दिया था, आधा टीस्पून के करीब। अब दो छोटे चम्मच यहाँ पर नमक ऐड कर दिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लीजिएगा। और देखिए अच्छे से हमें इसको भूनना है और बहुत अच्छे से भुनने के बाद मसाला अच्छे से भुन जाए, उसका रॉ फ्लेवर है वो निकल जाए, तब इसमें हमने गलने के लिए पानी ऐड करना है। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ गिलास पानी ऐड किया है। अगर आप प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तो सिर्फ एक गिलास ही पानी ऐड कीजिएगा, क्योंकि वो प्रेशर में पकाएंगे तो जल्दी गल जाएगा। यहाँ पर हम खुला पका रहे हैं इस तरह से वेसिल में। अब इसको पकने के लिए छोड़ देना है लो फ्लेम पर। यहाँ पर चालीस से पैंतालीस मिनट लग जाएंगे लो फ्लेम पर पकते हुए, क्योंकि ये बड़े का गोश्त है। अब देखिए यहाँ पर चालीस से पैंतालीस मिनट हो चुके थे लो फ्लेम पर पकते हुए और गोश्त को हमने चेक कर लिया है तो ये गल चुका है। तो बस अच्छे से इसको भून लीजिए। जितना अच्छा हम भूनेंगे उतना ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो देखिए बड़े से रिलेटेड मतलब बड़े की कोई भी रेसिपी चाहिए आपको, बिरयानी की, कौरमे की या फिर कोफ्ता की, वो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। अब ग्रेवी के लिए यहाँ पर हमने आधा गिलास पानी ऐड कर दिया है। आप जितनी ग्रेवी रखना चाहते हैं उतना इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा गिलास पानी ऐड किया है, ये देखिए इस तरह से। और इसी के साथ ही यहाँ पर हम चार से पाँच हरी मिर्च डाल देंगे साबुत इसी तरह से, और एक मुट्ठी कट किया हुआ हरे धनिया ऐड कर देंगे। ये देखिए हरे धनिया भी ऐड कर दिया है हमने। अच्छे से इसको मिक्स करना है और अब इसको कवर कर देंगे और फ्लेम को लो टू मीडियम कर दीजिए। सिर्फ पाँच से छः मिनट पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो यहाँ पर देखिए पाँच मिनट हो चुके थे, खोल कर देख लेते हैं क्योंकि गोश्त तो ऑलरेडी गल चुका था। और बस ये बनकर तैयार हो चुका है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार, जैसे कि पुराने ज़माने में ये बनाया जाता था सेम वैसे ही हमने बनाया है। तो चलिए अब झटपट से सर्व कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही टेस्टी बनता है। इस तरह का, इस तरह से आप बनाकर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पर मैं आपको तोड़कर भी दिखाना चाहूँगी कि गोश्त कैसा गला है। तो देखिए आप इसको तंदूरी रोटी के साथ, रुमाली रोटी के साथ या फिर चपाती के साथ भी सर्व कर सकते हैं। गोश्त बहुत अच्छे तरीके से गल चुका है, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताया करें कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। और हाँ, अगर आपको वेज से रिलेटेड मतलब वेजिटेबल की रेसिपी या कोई भी रेसिपी चाहिए तो हमारा दूसरा चैनल है वेज फूड टॉक, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।